एम थर्टी फोर लेना चाहिए या ए थर्टी फोर? काफ़ी डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हो ना अपना ड्रीम फ़ोन लेने में तो आप सही जगह आए हैं। तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट है और हमें ये फ़ोन कहाँ से लेना चाहिए। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो आपकी काफ़ी काम आने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं एम सीरीज़ की। एम सीरीज़ हमें ज़्यादातर ऑनलाइन देखने को मिलती है। ये फ़ोन हमें ऑफलाइन स्टोर्स पर काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। इसका भी एक रीज़न है कि सेलर के पास एम सीरीज़ में मार्जिन कम होता है और ए सीरीज़ में मार्जिन ज़्यादा होता है, इसलिए वो ए सीरीज़ को ज़्यादा प्रेफर करता है। इसलिए हमें ए सीरीज़ ऑफलाइन स्टोर्स पर ज़्यादा देखने को मिलती है। तो चलिए हमारी वीडियो की शुरुआत सबसे पहले ए सीरीज़ के A thirty four five G से चालू करते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस की। ऑनलाइन स्टोर्स पर इस फ़ोन का प्राइस हमें ट्वेंटी नाइन थाउजेंड देखने को मिलेगा और कुछ क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट डालने पर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड में देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हम ट्राई करें ऑफलाइन स्टोर्स पर तो ये फ़ोन हमें आसानी से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड में मिल सकता है। इस फ़ोन में हमें चार कलर देखने को मिलेंगे। पहला ब्लैक, दूसरा ग्रीन, तीसरा वॉलेट एंड चौथा और आखिरी सिल्वर कलर देखने को मिलेगा। तो आज फिर सिल्वर कलर का रिव्यू करते हैं। इस फ़ोन के साथ हमें हमारी C to C type lightning cable देखने को मिलेगी और कुछ menu guides, SIM ejecting tool kit और हमारा फ़ोन देखने को मिलेगा बॉक्स में। इस फ़ोन के साथ में भी हमें चार्जर देखने को नहीं मिलेगा। इस फ़ोन में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और साथ में एक फ्लैश लाइट बैक में देखने को मिलेगी। इस फ़ोन के वेट की बात करें तो इस फ़ोन का वेट 199 ग्राम्स है। इस फ़ोन में हमें 8.2 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन बैक में मल्टी कलर शेड देता है। इस फ़ोन में हमें हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा। सबसे अच्छा फीचर जो M thirty four five G में नहीं है कि फ़ोन हमारा I P sixty seven dust and water resistant भी है। इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो इस फ़ोन में हमें super AMOLED display with one twenty hertz refresh rate देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में हमें 6.6 इंचेस की स्क्रीन देखने को मिलती है। इस फ़ोन में हमें 84 percent screen to body ratio देखने को मिलेगा। इस फ़ोन की डिस्प्ले हमें 390 ppi डेंसिटी का रेजोल्यूशन देती है। चलिए अब बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर की। तो इस फ़ोन में हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी बूस्ट कर देता है। ये फ़ोन हमारा एंड्रॉयड 13 पर वर्क करता है। इस फ़ोन में हम eight G B virtual RAM extend भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की। तो इस फ़ोन में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि हमारा मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का है विद 1.8 अपर्चर रेट। दूसरा कैमरा हमें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.2 aperture rate. तीसरा कैमरा हमें 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.4 अपर्चर रेट और हमें 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। ये फ़ोन 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में हमें H D R, panorama, super slow motion, slow motion और मैक्रो मोड भी देखने को मिलेगा। बैटरी की बात करें तो इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। इस फ़ोन में हमें इनबिल्ट डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में हमें स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन हेडफोन जैक देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल इस फ़ोन के परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फ़ोन की परफॉर्मेंस, कैमरा क्वालिटी, प्रोसेसर काफ़ी ही बेहतरीन है। लुक वाइज भी ये फ़ोन मुझे काफ़ी अच्छा लगा और साथ में ही फ़ोन हमारा वाटर रेजिस्टेंट भी है। चलिए अब इस फ़ोन को साइड में रखकर बिना किसी देरी किए बढ़ते हैं हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Samsung M thirty four five G है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस की। इस फ़ोन का प्राइस बीस हज़ार है, लेकिन कुछ क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट डालने पर ये फ़ोन हमें अठारह हज़ार में देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमें ऑनलाइन परचेज़ करने में ही फ़ायदा है, क्योंकि ऑफलाइन स्टोर्स पर इस फ़ोन का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। इस फ़ोन में हमें तीन कलर देखने को मिलेंगे, पहला मिड नाइट ब्लू, दूसरा सिल्वर, तीसरा और आखिरी वाटरफॉल ब्लू कलर देखने को मिलेगा, जो कि हमारे पास है। इस फ़ोन की वेट की बात करें तो इस फ़ोन का वेट 208 ग्राम्स है, थोड़ा सा जो कि ए थर्टी फोर से थोड़ा सा हैवी है। इस फ़ोन में हमें 8.8 एम एम की थिकनेस देखने को मिलेगी। इस फ़ोन की बैक में हमें प्लास्टिक शाइनिंग ग्लास बॉडी देखने को मिलेगी। लुक वाइज ये भी फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस फ़ोन में भी हमें super AMOLED display with one twenty hertz refresh rate देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में हमें 83 percent screen to body ratio देखने को मिलेगी और इस फ़ोन में हमें 396 पीपीआई डेंसिटी देखने को मिलती है। ये फ़ोन हमारा गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड भी है। चलिए अब बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर की, तो इस फ़ोन में हमें एक्सिनोस 1280 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि A34 से कम है। इस फ़ोन में हमें डुअल सिम स्लॉट के साथ प्लस एसडी का स्लॉट भी देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमारा एंड्रॉयड 13 पर वर्क करता है। इस फ़ोन में हमें सिक्स जी बी रैम तक वर्चुअल रैम एक्सटेंड देखने को मिलेगी। सबसे अच्छा फीचर इस फ़ोन में हमें छः हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। चलिए अब बढ़ते हैं इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की ओर। तो इस फ़ोन में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि हमारा 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate, दूसरा कैमरा हमें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.2 अपर्चर रेट, तीसरा और आखिरी कैमरा हमें 2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.4 अपर्चर रेट और हमें 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमारा 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। और कैमरा फीचर्स की बात करें तो इस फ़ोन में हमें LED flash mode, panorama, H D R, slow motion, super slow motion और मैक्रो मोड भी देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में लेकिन हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में हमें हेडफोन जैक भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन हमारा वाटर रेजिस्टेंट नहीं है।
ओवरऑल इस फ़ोन में हमें एक अच्छी बैटरी, अच्छी लुक, अच्छा कैमरा और अच्छी डिस्प्ले देखने को मिलती है। चलिए बात करें हमें इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। आई सजेस्ट अगर आपका बजट बीस हज़ार तक है तो आप एम थर्टी फोर ही लेना चाहिए। अगर आपका बजट बीस हज़ार से ऊपर है तो A thirty four five G phone ही बेस्ट है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो make sure like the video and subscribe the channel.